नमस्कार। Bihar Pe Charcha abhishek tiwary जी के साथ, और इस समय देश की सबसे बड़ी खबर खबर यही है कि बहत्तर घंटे में सुनने में आया है कि बिहार में सरकार बदलने वाली है, और सरकार बदलने के दो पहलू हैं, गठबंधन बदल जाएगा, अलायंस बदल जाएगा, या सीएम भी बदल जाएंगे। और इस सब सवालों के जवाब abhishek tiwary जी से बेहतर और कोई नहीं दे सकता। स्वागत है अभिषेक जी आपका। मेरे पास तो सवालों की लंबी चौड़ी लिस्ट है, लेकिन फिलहाल मैं ये जानना चाहूंगा आपके पास Latest अपडेट्स क्या हैं पटना से, वहां क्या चल रहा है?
जी, सबसे पहले harsh सर आपके सभी दर्शकों को प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम। अ, harsh सर, कल रात एक बजे तक, जबकि बहुत सर्दी है बिहार में, ये सब आप लोग को पता भी होगा, बहुत भयंकर ठंड पड़ रही है, लेकिन यहाँ पर जो पॉलिटिकल गर्मी थी बहुत जबरदस्त थी।
हम्म।
इनफैक्ट मैंने मेरा एक संवाददाता भी हायर किया, चूंकि बिहार को कवर करना है, चालीस लोकसभा सीट को भी, फिर मुझे पूर्वांचल भी देखना है, मैंने उसको कल साढ़े दस बजे तक वहीं पे रखा।
हम्म।
अब देखिए, मैंने पहले भी आपके दर्शकों के साथ वो सीन साझा किया है कि जो, अ, आवास है भी, अ, नेता के, वो आसपास ही है, राबड़ी आवास भी बगल में ही है, नीतीश कुमार जी का बस, अ, बहुत दूर नहीं है। इसके अलावा JDU ऑफिस और आरजेडी ऑफिस ठीक आमने सामने, हाँ, इनकम टैक्स गोलंबर के पास।
और भी सबके नजदीक नजदीक है। हम्म।
तो पहली चीज कैसे समझते हैं हम लोग कि क्या बदलाव हुआ पिछले चार महीने से। सर हम लोग बिहार की बात कर रहे हैं, लेकिन एक बात हम लोग लगातार कर रहे हैं कि बिहार सरकार क्यों अस्थिर होती जा रही है, क्योंकि किसी को अपने पुत्र को सीएम बनाने की जल्दी है जीते जी।
हम्म।
और कल तो डबल फ्लिप हुआ है। एक तरफ नीतीश कुमार ने जब फोन कॉल किया, नीति, अ, लालू यादव जी ने नीतीश कुमार को जब फोन कॉल किया तो कहा कि आप सब रख लीजिए मगर इस वक्त गठबंधन मत तोड़िए। लेकिन
किसने कहा? ये लालू ने कहा?
हाँ, आप, मैं, मेरा बेटा डिप्टी सीएम भी नहीं रहेगा, लेकिन बैक एंड से विधायक तोड़ने का भी प्लान है।
अच्छा,
दोनों इस वक्त टाइम बाई कर रहे हैं। रात को बारह बजे बिहार के सभापति को बुलाया गया है राबड़ी आवास के पास, वहां से मिले हैं।
यानी कि ये जो रात अभी गुजरी है, बृहस्पतिवार और शुक्रवार की रात।
बिल्कुल, ये, ये अभी जो हम लोग सुबह में बात कर रहे हैं उस वो वाली रात की।
हम्म।
अब आप बताइए, ऐसे क्रिटिकल सिचुएशन में दो एम्पायर बहुत महत्वपूर्ण है, एक सभापति और दूसरे राज्यपाल।
हम्म।
सभापति आरजेडी का, राज्यपाल BJP का। गेम प्लान बहुत सी-, अ, अ, सिंपल है। कल सुबह से पीके शाही के साथ लगातार नीतीश कुमार की बैठक हुई। अब पीके शाही कौन है ये दर्शकों को जानना आवश्यक है। पीके शाही कानूनी मामलों के बहुत बड़े जानकार हैं और नीतीश कुमार के बहुत करीबी हैं। गेम बहुत क्लियर कट सेट है कि भाई BJP के साथ जाना है, तो ये तय कर लिया है कि जाना है, अब कोई ऑफर नहीं। कल तो लोगों के मोबाइल भी फ्लाइट मोड में थे। कहा जा रहा है छह विधायकों को बिठा लिया गया, वहां पे ललन सिंह और विजय चौधरी बैठ गए हैं कि आपको अभी नहीं जाना है अगले बहत्तर घंटे कहीं भी। ये वो विधायक है जिन्हें टूटने का भय। कहा जा रहा है चाणक्य के संपर्क में कांग्रेस के बारह विधायक, यानी कांग्रेस पूरी की पूरी साफ हो जाएगी। ये ऑल्टरनेट रास्ता भी निकाला गया है कि अगर आरजेडी ये प्रयास कर रही है JDU को तोड़ने का, तो हम फ्लोर टेस्ट कैसे पास करेंगे। सभापति चूंकि आरजेडी का है तो हमारे पास नंबर बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए, साफ साफ होना चाहिए। जीतन राम मांझी के साथ बीते रात लगभग एक बजे, या आप एक बजे अब बीते रात ही कहना चाहिए, सुबह तो नहीं कह सकते, सुबह तो प्रातः काल तो चार बजे से शुरू होता है।
थर्सडे और फ्राइडे की जो नाइट है। हम्म।
हाँ हाँ, ये केंद्रीय मंत्री पहुंचे हैं उनके पास और उनको कहा कि अपने चार विधायकों को होल्ड कीजिए, पटना में बुला के रखिए। ये नित्यानंद राय गए हैं रात के एक बजे और लोग कह रहे हैं कि बिहार में कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि केंद्रीय जो कमेटी के बहुत बड़े मेंबर है JDU के, केसी त्यागी जी, वो दिल्ली एयरपोर्ट पे गए और कहा कि JDU इंडिया अलायंस में ही है, इंडिया में सब कुछ ठीक है। भाई वो मजे,
केसी त्यागी के बारे में पता लगा है, वो सम्राट चौधरी और वो दोनों एक ही फ्लाइट में थे दोनों।
अभी मैं एक्सप्लेन करते रहा हूं सर, एक्सप्लेन करते रहा हूं दोनों चीजों को।
<laughs> हाँ।
देखिए केसी त्यागी तो बहुत सधे हुए राजनेता है, लेकिन सम्राट चौधरी अभी राजनीति में बहुत कुछ उनको सीखना है। तो पत्रकारों ने दोनों से बात की तो केसी त्यागी को पता है कि अगर अभी बोल देंगे कि हम पलट रहे हैं तो आरजेडी विधायक तोड़ने की कोशिशें तेज कर देगी ना, फिर प्रयास एकदम खुल के हो जाएगा, सब कुछ सामने सामने हो जाएगा। मौका नहीं देते हैं नीतीश कुमार, जब भी पलटते हैं विपक्ष को, यानी अपने ही सहयोगी दल को मौका नहीं देते हैं तोड़ने का। मैं बार बार कहता हूं कि नीतीश का विधायक तोड़ लोगे ये मजाक नहीं है, उसके सांसद तोड़ लोगे, उसके पूर्व नेता वेता सब तोड़ लोगे जिसका कोई पोजीशन नहीं है, लेकिन उसका विधायक
ये आपने एक बहुत दिलचस्प, दिलचस्प बात कह दी, लेकिन अभी अभी आपके मुंह से अचानक ही निकल गई वो। आपने कहा कि नीतीश कुमार विपक्ष, यानी कि जो उनके अपने साथी होते हैं उनको मौका नहीं देते, उनका विपक्ष ही, उनका अपना साथी जो है वही विपक्ष बन जाता है उनके लिए।
क्या, यही यथार्थ है सर, मेरे मुंह से नहीं निकला ये, यही यथार्थ है सर।
<laughs>
आरजेडी के पास मौका नहीं देंगे, मैं बता रहा हूं, बहत्तर घंटे के अंदर सरकार बदल रही है। और मेरे पास जो सूत्र है बहुत एकदम गठबंधन का टॉप मोस्ट लीडर से मेरा बात हुआ है, टॉप मोस्ट लीडर से उसने कह दिया है कि भाई सब कुछ सेट हो गया है, BJP के सीएम पद पे भी नीतीश कुमार तैयार हैं, उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। लेकिन BJP भी आरजेडी,
मुझे लग रहा है कि अट्ठाईस, 28 जनवरी का दिन शायद महत्वपूर्ण रहेगा। आज चूंकि 26 जनवरी है, आज सभी सरकारी कार्यक्रमों में बिजी हैं, मोदी जी भी, Amit Shah, सब लोग, क्योंकि इन लोगों के बिना तो इस तरह का कोई डिसीजन होगा नहीं।
हाँ जी,
तो हो सकता है कि कल सब ता-, तय हो जाए और परसों शायद जो है शपथ वपथ होने लगे।
कल एक बजे तक तो मोदी जी, Amit Shah जी बिजी ही थे मीटिंग्स में, और बिहार के ही नेताओं के साथ, तारकेश्वर को बुलाया गया था, रेणु देवी को बुलाया गया था, सम्राट चौधरी को बुलाया गया, नित्यानंद राय तो खैर वहीं थे, मुलाकात हुई।
हम्म। हम्म।
सुशील मोदी का आप देखिए, हम लोग क्या पकड़ते हैं, जो दीवार पे कुछ लिखा लिखा है धुंधला सा है, उसको हम पढ़ने का प्रयास करते हैं।
हम्म।
पिछले चार महीने से, और सुशील मोदी कह रहे हैं नीतीश के लिए बहुत देरी हो गई, अब तो कोई बात ही नहीं, लेकिन तीन बजे वाला इंटरव्यू जो आज तक पे आया वो सुनना चाहिए लोगों को। जब उन्होंने कहा कि अगर केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय कमेटी कुछ तय ही कर लेगी तो हमको तो मानना ही पड़ेगा।
हम्म।
भाग्योदय भी, उनका भी भाग्योदय हो सकता है। आजीवन डिप्टी सीएम रहे हैं मगर नीतीश के करीबी रहे हैं। नीतीश कुमार अपने करीबी को BJP से मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, ये बात खबर आ रही है। तो क्या पता कि सुशील मोदी के ऊपर ही वो कृपा बरस जाए।
तो क्या मतलब इस, इस बदलाव का संकेत ये मैं मानूं कि मुख्यमंत्री भी बदलेगा, नीतीश सीएम नहीं रहेंगे?
नहीं नहीं, BJP के साथ इस डील में यही है कि चूंकि जस्टिफाई करना हमें भी मुश्किल होगा और आपको भी मुश्किल होगा, तो आपके लोगों को हम केंद्र में भी जगह देंगे, NDA का कन्वेनर बनाएंगे, विक्टोरियस टीम में आइए ना, आपको कन्वेनर बनना है तो ये अगर आपको दिखानी है कि आपकी राजनीतिक पहुंच और आपका राजनीतिक कद कितना ऊंचा है, तो हम आपको NDA का कन्वेनर बना रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप NDA के कन्वेनर बनाइए, NDA को चार सौ सीट जिताइए, सारा श्रेय आप लीजिए, हमको कोई ऑब्जेक्शन नहीं।
हम्म।
नीतीश कुमार भी सम्मान के साथ साथ बहुत कुछ चाहते हैं जो पिछले चार महीने में उनको लगातार अपमानित किया गया, वो सब एक साथ, देखिए ये सोच समझ सब कुछ डेढ़ महीने पहले लिख दिया गया था पूरा स्क्रिप्ट, अब स्क्रिप्ट फॉलो किया जा रहा है। मैं नीतीश कुमार को इतने अच्छे से जानता हूं, एक बार वो पलटने का निर्णय ले लेते हैं, चाहे वो डेढ़ महीने पहले ही लेते हैं, तो स्टेप बाय स्टेप वो चीजें घटित होने लगती हैं और पलट जाते हैं। तो जिस दिन
पलटने के बाद फिर दोबारा नहीं पलटते वो, मतलब एक बार इस तरह, इस तरफ पलट गए तो फिर इस तरफ पलटेंगे, चाहे कितना समय लगे।
नहीं, वो नहीं पलटते,
<laughs> हाँ, पलटू, पलटू राम उनका नाम बिल्कुल परफेक्ट है।
हाँ वो वो पलटेंगे पलटेंगे। तो जब ललन जब वो ललन सिंह को हटा करके अध्यक्ष बने थे, उसी वक्त मैंने कह दिया था कि अब कहानी समाप्ति की ओर जा रही है, क्योंकि मैं जानता हूं नीतीश कुमार किस प्रकार से पॉलिटिक्स करते हैं, राजनीति करते हैं।
हम्म। हम्म।
आप ही के शो पे हम लोगों ने डिस्कस किया था कि ये साधारण घटना नहीं है।
उसके बाद देखिए किस प्रकार से ललन सिंह के लोग हटाए गए। ये बिल्कुल वही स्क्रिप्ट है, आरसीपी सिंह को हटाया था और
अभी अभी मैं जो खबरें देख रहा हूँ उसमें ललन सिंह इनकी अभी भी कोर टीम में बने हुए हैं। जैसे कल रात बताया था कि मीटिंग हुई है, उसमें जो है ललन सिंह मौजूद रहे, संजय झा, उमेश कुशवाहा, विजय चौधरी, ये सब लोग रात सीएम आवास पे मौजूद थे, मीटिंग जो चल रही थी।
बिल्कुल बने, अरे बिल ललन सिंह ही तो छह विधायकों को की गार्डिंग कर रहे हैं सर, जो आरजेडी की तरफ मूव कर सकते थे, जो आरजेडी के लिए सिंपैथाइजर हैं।
हम्म।
ललन सिंह हुई उस कमरे में बैठे हुए विजय चौधरी के साथ, कोई हिल नहीं पा रहा है। सारे विधायक, मैं बोलता हूं ना कि हॉर्स ट्रेडिंग के होंगे बड़े बड़े तुर्रम खान इस देश में पैदा लिए हुए, लेकिन नीतीश कुमार का विधायक तोड़ ले ऐसा कि कोई तुर्रम खान अभी तक नहीं आया।
हम्म। ये आपने कही है बात पहले भी।
नीतीश, हाँ, तो नीतीश कुमार बहुत फूक फूक के गेम खेल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उन्हें पता है कि आरजेडी को मौका भी नहीं देना है।
हम्म।
आरजेडी को पता था इस बार कि नीतीश कुमार पलटेंगे तो क्या-क्या हमारे पास ऑप्शन होंगे, इसीलिए सभापति अपना बनाया था।
हाँ।
लेकिन अब देर हो चुकी है, क्योंकि आरजेडी के पास भी अचानक से जो इतना पैसा नहीं है, पहली बात तो कि हर विधायक को खरीदने का अभी पटना में रेट कम से कम दस करोड़ के ऊपर का चल रहा है।
हम्म।
जो पत्रकारों में ये बातचीत चल रही कि भाई खरीद बिक्री होगी, लेकिन इतना पैसा बहुत ज्यादा अभी होने वाला है। तो तेजस्वी यादव,
नहीं, और विधायक भी तो, विधायकों की तो काफी कम, काफी बढ़ेगी ना। जो मैं स्थिति देख रहा हूँ, आरजेडी के पास 79 है, BJP के पास 78 है, JDU 45 है, कांग्रेस 19 है। तो नंबर्स हैं नहीं आरजेडी के पास। अगर कांग्रेस मिला लें तो उसके बाद कितने बचते हैं, काफी सीटें बच जाती हैं।
हाँ, कांग्रेस और लेफ्ट मिला के भी मतलब वो, वो है ही नहीं नंबर। वो देखिए बारह विधायकों का जदयू का इस्तीफा इन्हें कराना होगा, तब जाके नंबर जो है दो सौ तैतालीस से दो सौ इकतीस का पहुंचेगा।
फिर एंटी डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन वाला मामला भी तो देखना पड़ेगा ना उसमें, फिर दल बदल वाला भी तो देखना पड़ेगा कितने।
हाँ तो ना ना वो इस्तीफा दे देंगे, वो नहीं रहेंगे एमएलए।
हम्म।
मैंने मध्य प्रदेश वाला फॉलो किया जाएगा स्ट्रेटजी, मैं ये कह रहा हूं।
हाँ, टोटल स्ट्रेंथ घटाने वाला। हम्म।
हाँ, टोटल स्ट्रेंथ घटा देंगे और टोटल बिहार की फिर विधानसभा की स्ट्रेंथ हो जाएगी दो सौ इकतीस की, तब जाकर के एमआईए ऑल इंडियन इत्तेहाद मुसलमीन वाला एक मिलाकर के और सभापति का मिलाकर एक सौ सोलह पहुंच जाएंगे और मेजोरिटी फ्लोर टेस्ट पास होंगे।
हम्म।
लेकिन बारह विधायक तोड़ लेंगे।
थोड़ा बड़ा मुश्किल होगा, ये मैनेज नहीं हो पाएगा। BJP और JDU का बिल्कुल फिक्स्ड है एकदम, बहुत आसानी से हो जा रहा है उनका तो। सही बात है।
सर मैं आपको एक बात बताऊं, जब जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री थे जदयू के, तब भी बारह विधायक नहीं तोड़ पाए थे, ये लोग याद करें।
हम्म। हम्म।
और वो जदयू से मुख्यमंत्री थे, BJP के साथ आना चाहते थे, बारह विधायक नहीं तोड़ पाए नीतीश कुमार का। मुख्यमंत्री होते हुए जब इतनी पावर नहीं है किसी में, तो विपक्ष का नेता होकर के, अब तो विपक्ष कहना शुरू कर देना चाहिए, विपक्ष में होकर के आरजेडी ये कर लेगी, ये संभव नहीं है।
हम्म।
और आरजेडी से ब्लंडर ये हुआ कि लगातार जिस प्रकार से नीतीश कुमार के साथ ये डिच किया गया इंडिया अलायंस से लेकर के आरजेडी के द्वारा, उसको लेकर के उनके अंदर बहुत क्रोध था, क्षोभ था।
असल में लालू ना, लालू क्या है, मेन लालू कांग्रेस की तरफ टिल्ट है, पूरी तरह से झुके हुए हैं, वो एकदम गांधी परिवार के लठैत बने हुए हैं।
और पूरी तरह से।
और उनका जो है मानना ये है कि नीतीश कुमार वाले मामले में कि लालू अपना ये प्रेशर नहीं बना पाए कि साहब इन्हें जो है एंड इसका इंडिया अलायंस का चेयरमैन बना दें, ये करा दें। बीच में ममता बनर्जी और उसका जो गेम हो गया, खड़गे का नाम जो उन्होंने चला दिया, उससे ना लालू की बात बन पाई वहां पे और ना इनकी बात बन पाई।
अब आप देखिए कि रातों रात न्याय यात्रा छोड़ करके दिल्ली में राहुल गांधी पहुंच गए। अरे भाई अब बहुत देर हो चुका है। आपने अपने शो में, मैंने अपने शो में कितनी बार अलग-अलग कहा कि
राहुल गांधी इसलिए नहीं आते, राहुल गांधी तो रेस्ट वेस्ट करने के लिए, मालिश वालिश करवाने के लिए आते हैं।
नहीं नहीं सर, लालू यादव ने फोन किया सोनिया जी को कि
के कहने से कौन मानता है इंडिया अलायंस में राहुल गांधी की पूछता कौन है?
नहीं, बात पूछ की नहीं है, बात यह है कि हम पीएम कैंडिडेट अनाउंस करवा देते हैं, कुछ करा देते हैं, फिलहाल होल्ड करो हमें। सी राजद वांट्स टाइम कि कम से कम दस दिन पांच दिन का डिले हो जाए ताकि हम अपना पूरा प्रयास कर पाए।
हम्म।
वो टाइम बाई करना चाहती है पर वो टाइम नहीं है। सम्राट चौधरी जब दिल्ली एयरपोर्ट पे कल पहुंचे थे, उनको सुनना आवश्यक था। जो पिछले डेढ़ साल से लगातार नीतीश कुमार को गाली दे रहे थे, कल किसी भी प्रश्न पे उन्होंने उत्तर नहीं दिया, मुस्कुराते रहे और ये कहा केंद्रीय नेतृत्व, हम केंद्रीय नेतृत्व से बात करेंगे, उसके बाद ही कोई स्टेटमेंट दे पाएंगे। और फिर भी अगर कुछ लोग ये लिखी हुई जो दीवार के ऊपर लाइन्स हैं पढ़ करके भी सोचना चाहते हैं कि सब कुछ ठीक है, ऑल is well है, जो लोग कहना चाहते हैं ऑल is well, राजनीति में ऐसे होता नहीं है। वो दिख रहा है कि Amit Shah ने भी दो दिन पहले जब पलटने वाले थे पिछली बार तो फोन किया था नीतीश जी को, नीतीश जी मैं ये क्या सुन रहा हूं, क्या हो रहा है, क्या दिक्कत हो गई, मैं बात करने को तैयार हूं, मोदी जी बात करने को तैयार है। तब नीतीश जी ने कहा था मोदी जी और Amit Shah जी से,
Amit Shah बिहार में आए थे, वहां पे रैली में कह के गए थे कि सीएम कैंडिडेट हमारे तरफ से यही होंगे, फलाना होंगे, सारी चीजें, और उसके बाद भी पलट गए थे ये। बिल्कुल।
अरे मोदी जी के फोन कॉल के बाद भी मोदी जी को कहा कि ये सब तो बोलता रहता है, ऐसी कोई बात नहीं, हम तो आपके साथ मिलकर के भारत की बात कर रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अभी परिवारवाद पे हमला होता है। रोहिणी आचार्य ट्वीट करती है,
हाँ, मैं उसी पे आने वाला था। वो रोहिणी ने उस, क्या वो सचमुच में रोहिणी का ही ट्विटर हैंडल है या वो किसी और ने किया, क्या उसका मतलब है, मैं समझा नहीं। जो लालू की बेटी ने जो ट्वीट कर दिया फिर डिलीट कर दिया।
नहीं नहीं, ये रोहिणी, रोहिणी आचार्य का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, ये बिल्कुल सही बात है।
हम्म,
और जो ट्वीट देखिए, इसके लिए आपको कर्पूरी ठाकुर जी वाला मास्टर स्ट्रोक पे बजाना पड़ेगा ना। जब कर्पूरी ठाकुर जी का मास्टर स्ट्रोक किया मोदी जी ने, तो अगले दिन सभा में इन्होंने क्या कहा, नीतीश कुमार ने दो महत्वपूर्ण बातें की, सुनना और समझना आवश्यक है।
हम्म।
पहली बात की, प्रधानमंत्री narendra modi जी को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं, उन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया। अब एक हमारी बात मान लिए हैं, हमारी दूसरी बात भी मान लेते तो सब कुछ ठीक हो जाता। तो वो दूसरी बात क्या है?
सम्मानजनक सीटें हैं, अलायंस के लिए जो दोनों तरफ की शर्तें हैं, हमको तो फोन नहीं किए लेकिन रामनाथ ठाकुर जी को फोन किए थे। हमको फोन कर देते तो सब और आसानी से हो जाता। तो दूसरी तरफ से भी बात हो रही थी।
इसमें कर्पूरी ठाकुर वाला आपने याद दिलाया, एक और Latest जिसमें जो डेवलपमेंट हुआ है, अभी 26 जनवरी के मौके पे जो है पद्म पुरस्कारों का ऐलान हुआ है। सात लोग हैं बिहार के पद्म पुरस्कारों में, मैंने नाम नोट भी किए हैं उनके।
जी। जी। जी।
बिंदेश्वरी पाठक साहब को मिला है जो सुलभ शौचालय वाले हैं, सीपी ठाकुर, सुरेंद्र किशोर, शिवन पासवान, शांति देवी, राम कुमार मल्लिक, अशोक कुमार विश्वास।
जी।
तो इट मीन्स ये है कि बिहार को लेके पूरा पूरी ताकत लगा दी गई है, पूरा झोंक दिया गया है सारा कुछ।
जी। नहीं नहीं, अब तो मैंने मैंने बोल दिया कि देखिए चीजें बदल गई हैं। उपेंद्र कुशवाहा के टोन को देखिए, मांझी ने दो दिन पहले जब कहा था कि बिहार बांग्ला में कहते हैं खेला होबे, मगही में कहते हैं खेला होक तो, और भोजपुरी में कहते हैं खेला होखी, तो मतलब समझ लेना चाहिए था क्योंकि वो, वो निर्णायक पोजीशन पे हैं। उनके चार विधायक पहली बार इस निर्णायक पोजीशन पे हैं कि सत्ता में कौन बनेगा केंद्र में। अगर चार विधायक उनके चले जाते आरजेडी के तरफ से तो मुंह मांगी चीजें मिलेंगी इस वक्त जीतन राम मांझी को। लेकिन जीतन राम मांझी NDA के साथ साथ नीतीश को डिच नहीं करेंगे, वो आरजेडी की तरफ नहीं जाएंगे। वो ये जानते हैं कि मेरी राजनीति, मेरा राजनीतिक भविष्य जो है बहुत महत्वपूर्ण है।
हाँ, आरजेडी की इस तरफ जाने से कुछ फायदा नहीं है। जिस तरीके से लालू की फैमिली पर केसेज लगे हुए हैं, ED उनके पीछे लगी हुई है, लालू को जेल में जाना ही है फिर से, तो सबको ये लग रहा है कि लालू जो है वो समाप्ति की ओर है, पिटा हुआ मोहरा है, आने वाले समय में इनके साथ रहने का कोई फ्यूचर है नहीं।
नहीं, तुमको दोनों बातें पता है कि मैं अगर चार के साथ चला जाऊंगा तो ना नौ में रहूंगा ना तेरह में, क्योंकि दस बारह विधायक जो कांग्रेस के थ्रू अशोक चौधरी के थ्रू लगातार चाणक्य से दिल्ली में डील हुआ है कि इनको हर शर्त के साथ हम ले लेंगे, अगर अल्टरनेट ये ऑप्शन दोनों तैयार हैं तो फिर कुछ होना जाना नहीं है। इससे अच्छा है यहां पर रहो, गठबंधन के साथ चलो, सत्ता की मलाई भी चाटो, प्लस लोकसभा में भी बल्ले बल्ले होना है हमारा, सरकार में भी होगा। और हो सकता है क्या पता मोदी जी आशीर्वाद के तौर पे हमारे बेटे संतोष सुमन को केंद्रीय में, केंद्र में एक राज्य मंत्रालय टाइप का कुछ मंत्रालय भी दे दें। यही तो राजनीतिक इच्छा है ना, सब तो इच्छाओं के आधार पे ही बिहार में खेल हो रहा है।
अभी वैसे ये भी एक, एक खबर है कि भाई सार्वजनिक जो रूप से जहां जहां पे तेजस्वी और नीतीश कुमार साथ आ रहे हैं, दोनों में बातचीत भी नहीं हो रही है। बताया जा रहा है कि मतलब कैबिनेट की मीटिंग हुई, दस पंद्रह मिनट में खत्म हो गई, नीतीश में और तेजस्वी में कोई बात नहीं हुई।
वो तो
इसके अलावा आज आज अखबारों में देखे कि गणतंत्र दिवस के विज्ञापन सूचना विभाग ने छपवाए हैं, नीतीश कुमार का बड़ा सा फोटो है उसमें, तेजस्वी वेजस्वी किसी का कोई जिक्र नहीं है।
कोई बात नहीं।
और ये कई बार हो चुका है। अभी पिछले दिनों एक हेल्थ रिलेटेड एक वो छपा था एड, जिसमें स्वास्थ्य सेवाओं में जो काम किया है सरकार ने बिहार की, उसकी उपलब्धियां छपी, और वहां के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव का फोटो नहीं है उसमें, ना नाम है।
सब में हुआ सर, नौकरी बांटने वाले एडवर्टाइजमेंट से लेकर के सब में।
हाँ, उसमें नौकरी बांटने वाले में भी, जबकि वो तो तेजस्वी का ही एजेंडा था।
बात ये नहीं है कि तेजस्वी, नीतीश कुमार ये कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं कि तेजस्वी को क्रेडिट मिले, सरकार उनकी, मुख्यमंत्री वो, के के पाठक उनके अपने आदमी शिक्षा मंत्री, और लगातार जिस प्रकार से नैरेटिव बना रहे थे। देखिए नीतीश कुमार अपने दो राजनीतिक जो उनका आधिपत्य है उसमें से एक इंच भी आपके साथ वो शेयर नहीं करेंगे। आप किशनगंज और पूर्णिया से रैली करना चाहते हैं न्याय यात्रा के बहाने, जो कि हार्डकोर मुस्लिम बेल्ट है, जो कि JDU प्रभुत्व वाला मुस्लिम बेल्ट है, सबसे बड़ी बात तो ये है। और आप चाहते हैं कि नीतीश कुमार सब एडजस्ट कर ले। ऐसे नीतीश कुमार इतने दिनों की अपनी राजनीतिक पूंजी लुटा देंगे आपको। ये लोग बेवकूफी कर रहे थे, और अब जब नीतीश कुमार पलट रहे हैं तो परेशानी तो स्वाभाविक है दोनों तरफ के। मुझ जैसे लोगों के लिए भी परेशानी नहीं है, क्योंकि मैं तो नीतीश जी का आलोचक जनजात हूं, और आरजेडी और नीतीश दोनों का, इनफैक्ट मैं इस प्रकार के दोनों समाजवादी पार्टी के आ, समाजवादी विचारधारा के लोगों को ही मैं बिहार की बर्बादी का कारण मानता हूं। तो नीतीश अगर BJP के साथ आते हैं तब भी मैं नीतीश कुमार का आलोचक था, आलोचक हूं और आलोचक ही रहूंगा, इसमें कोई संदेह नहीं है मेरे लिए। हाँ, एक चीज अवश्य है, BJP का मुख्यमंत्री होगा तो देखेंगे कितने दिनों तक लॉ एंड ऑर्डर सही रहता है, क्या रहता है, उसके बाद बात करेंगे।
हम्म, अच्छा। और BJP ने बताया कि कल रात की ही खबर है कि सारे एमएलए को कहा गया है कि आप पटना आ जाएं। चिराग पासवान सुनने में आ रहा है अभी कुछ देर पहले ही जब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं ये, तो उस समय चिराग पासवान दिल्ली जा रहे हैं और एयरपोर्ट पे उन्होंने तो काफी हिंट दे दिया। उन्होंने कहा कि मैं BJP के टच में हूं लगातार और बिहार को लेकर हमारी जो अपडेट्स बनी हुई है। और कल रात जो है लोक जनशक्ति पार्टी की मीटिंग भी हुई जिसमें सभी बड़े नेता मौजूद रहे। चिराग पासवान का क्या रोल देख रहे हैं आप इसमें?
बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सर। एक्चुअली कल रात को Amit Shah जी की तरफ से फोन गया है चिराग पासवान को। मैंने पहले भी अपने दर्शकों को अपने चैनल पे बताया था कि नीतीश के चक्कर में मोदी जी चिराग पासवान को नहीं खो सकते हैं। चिराग पासवान एक सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं, तो चिराग पासवान को सबसे पहले फेथ में लिया गया है, सम्राट चौधरी को उसके बाद फेथ में लिया गया है। चिराग पासवान को यह भी बताया गया होगा कि देखिए आप डायरेक्टली यहाँ भी अगर सरकार होता है तो मंत्री में शामिल होंगे, मंत्रालय में शामिल होंगे, केंद्र में भी आपके लिए फिक्स ही अगली बार, तो सब कुछ तय है। Chirag Paswan win win position में, क्योंकि चिराग पासवान का एक विधायक था और वो भी तोड़ करके JDU ने ले लिया था, तो राजनीतिक रूप से ठीक थी।
लेकिन अगर JDU अलायंस में आती है BJP के साथ तो फिर चिराग पासवान को छह सीटें मिलेंगी क्या?
लेकिन
पिछली बार वाली स्थिति बन जाएगी तो सेम।
देखिए देखिए क्या है कि छह तो मिलेंगे, लेकिन दो को दो हो सकता है चाचा को मिल जाए और एक एक उपेंद्र कुशवाहा और इनको अपने अपने खेमे से देना पड़ेगा दो, दोनों को कुछ तो कुर्बानी करनी ही होगी। हो सकता है इस बार सत्रह JDU को ना मिलके पंद्रह ही मिले, लेकिन क्योंकि सबको अलायंस में साथ में लेके चलना है और चिराग को छोड़ना नहीं है मोदी जी को, तो ये सारा चीज एक बार पलट जाएंगे तो फिर नीतीश कुमार के लिए भी इतना सहज नहीं होगा ना कि अगले ही महीने दो महीने के अंदर चुनाव के अंदर पलट पाए।
हालांकि मुझे ये बात अभी तक हजम नहीं हो रही है कि नीतीश कुमार जो है वो सीएम की कुर्सी भी छोड़ देंगे, BJP का सीएम भी मान लेंगे, अपने मतलब सांसद लोकसभा की सीटें भी कम कर देंगे।
इसका इस इसका मैं आपको बहुत सटीक
पता नहीं क्यों मुझे ये अभी मतलब स्पष्ट नहीं लग रहा मुझे।
मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं इसका कारण। हाँ, मैं मैं बता रहा हूं इसका कारण सर।
हम्म।
कहानी शुरू होती है प्रशांत कुमार के बयान से, जो सांसदों के अंदर खलबली थी कि दो सीट पे जीतेंगे, तीन सीट पे जीतेंगे, ऐसे सभी सर्वेस बता रहे हैं, JDU फिनिश हो जाएंगी आपके अध्यक्ष रहते हुए, ये सब टूटने जा रहे हैं।
हम्म।
रामनाथ ठाकुर, ठाकुर जो कि कर्पूरी ठाकुर जी के पुत्र हैं, वो भी BJP सिंपेथाइजर है, अशोक चौधरी भी BJP सिंपेथाइजर है, विजय चौधरी भी बीजेपी सिंपेथाइजर है, BJP सिंपेथाइजर है। अब लंबा क्या नीतीश खेल रहे, तो नीतीश की राजनीति को जितना मैं समझता हूं, वो एक और जीतन राम मांझी चाहते हैं अगले एक साल तक। लोकसभा में कोई बात नहीं, एक साल के लिए सीएम पोस्ट त्यागना है त्याग देंगे, क्या बात है, लेकिन लोकसभा में मेरा नंबर जो दो या तीन पे रहता वो चौदह पंद्रह तक होगा मिनिमम। एक साल बाद जो हम तीसरे नंबर की पार्टी है, श्योर शॉट दूसरे नंबर की पार्टी होंगे और फिर बार्गेन कर लेंगे विधानसभा के बाद।
हम्म।
लेकिन अभी पार्टी और उसके राजनीतिक अस्तित्व को बचाना पहली प्राथमिकता है, और ये आरजेडी के साथ नहीं हो पा रहा है, BJP के साथ हो रहा है, इसलिए पलट रहा है। लेकिन BJP सावधान रहे, जैसे मैंने आरजेडी को उस समय चेतावनी दी थी, उसी प्रकार से BJP को फिर से चेतावनी देता हूं कि भाई अनसर्टेन माइंड, ये पता है किस प्रकार के ड्राइवर है सर, मैंने कल एक्सप्लेन किया था। आप कभी ट्रैफिक में फंसेंगे तो एक ड्राइवर होता है जिसको लगेगा अरे ये लेफ्ट वाली लेन में ज्यादा तेजी से गाड़ी आगे बढ़ रही है, तो अपनी गाड़ी को लेफ्ट में घुमाएगा। जैसे वो लेफ्ट में घुमाएगा तो, तो देखेगा अरे राइट साइड वाली गाड़ियां चलने लगी, तो अपनी गाड़ी को राइट।
वो अक्सर होता है, हम टोल, टोल पे जब लगते हैं ना तो ऐसा लगता है कि जिस लाइन में हमारी गाड़ी है टोल दूसरी तरफ से ज्यादा तेजी से चल रही है गाड़ियां। <laughs>
हाँ, तो नीतीश कुमार वो इंपेशेंट ड्राइवर है, इसलिए ये मान लेना कि इस बार पलटने के बाद सब कुछ श्योर है, Amit Shah ही चाणक्य है, सब कुछ है, ऐसा नहीं है।
हम्म।
नीतीश कुमार सबसे, देखिए कितना अच्छा पावर बैलेंस कर लिया नीतीश कुमार, जबकि लोग कह रहे थे नीतीश तीसरे नंबर की पार्टी है, उनका राजनीतिक अस्तित्व समाप्त हो रहा है। आज वो बिहार की,
Bihar में तो ऐसा लगता है कि नीतीश के बिना कोई सरकार बन ही नहीं सकती किसी भी स्थिति में।
मैं वही कह रहा हूं, आज उन्होंने फिर से अपने आप को राजनीति के केंद्र में स्थापित किया। कर्पूरी ठाकुर में के जो जयंती समारोह था उस बहाने दो लाख की भीड़ को एड्रेस किया वहां पे, और डेढ़ घंटे,
परिवारवाद पे हमला बोल दिया।
नहीं नहीं बड़ी बात ये नहीं है, तीन मिथ तोड़े हैं सर, डेढ़ घंटे तक speech दिया। तो उन्होंने दो चीजें बताई, जो मीडिया में चलाया जा रहा है मेरा मानसिक संतुलन ठीक नहीं है, गलत, पूरी तरह से तैयार हूं, स्वस्थ हूं, यानी मैं 2029 में भी रह सकता हूं सीएम।
और सबसे बड़ा मिथ उसी पे तोड़ा और वहां से मोदी जी ने आगे उस बाइट को यूज किया कल की रैली में, परिवारवाद पे हमला बोला और वही परिवारवाद की राजनीति को समाप्त करने के लिए सबके सहयोग की मांग कर दी narendra modi ने। और फिर भी लोग कह रहे हैं कि बिहार में सब ठीक है, तो अच्छी बात है, सब ठीक।
केसी त्यागी ने तो, केसी त्यागी ने तो बाद में क्लियर करने की कोशिश की, मीडिया वालों ने पूछा उनसे परिवारवाद पे, तो उन्होंने कहा कि अरे वो तो इन जनरल वे में वैसी ही बात कर रहे थे, उसका मतलब लालू परिवार से नहीं था।
ये बिल्कुल ठीक बात कही, मैं मानता हूं। आज आ, कल का स्टेटमेंट देखने के बाद और जो बॉडी लैंग्वेज का कंफर्ट था केसी त्यागी का देखने के बाद मैं मान गया कि नीतीश के इतने करीबी क्यों हैं, क्योंकि एक्सप्रेशन और शब्द बिल्कुल मैच कर रहे थे।
<laughs>
और उसी के बाद आरजेडी थोड़ी स्पीड स्लो हुई, हालांकि फिर भी विधायकों के मीटिंग का दौर जारी होता रहा। रात के 10 बजे नीतीश कुमार से मिलने के लिए शिवानंद तिवारी को भेजा गया था, मिल नहीं पाया।
हम्म।
अब शिवानंद तिवारी ऐसे बीच के रास्ते हैं, वो ऐसा एक ब्रिज था जो दोनों के ओर खुलता है, नीतीश की ओर, ओर भी खुलता है और आरजेडी की ओर भी खुलता है, दोनों पार्टियों में रहे हैं और दोनों के करीबी भी रहे हैं। नीतीश कुमार देखने भी गए थे, आपको याद होगा जब शिवानंद तिवारी पारस हॉस्पिटल में भर्ती थे और बीमार थे, तो फिर भी मुलाकात, फिर भी मुलाकात नहीं हुई।
हाँ गए थे।
तो सब ठीक नहीं है सर।
असल में नीतीश कुमार जितने सीनियर लीडर हो चुके हुए क्या है कि वो एक जो मिनिमम कर्टसी है ना, उसे कभी नहीं भूलते वो।
और बहत्तर घंटे, बस बहत्तर घंटे की कहानी है।
और मैंने एक चीज और देखी है उनके बारे में कि वो राजनीतिक रूप से आपके विरोधी हैं, तो वो राजनीतिक वो करते हैं जो कहते हैं ना कि लांछन नहीं लगाते कभी। मैंने नहीं देखा कभी उन्होंने narendra modi के, के प्रति कोई अपशब्द कहा हो या Amit Shah जी के प्रति कहा हो या लालू के प्रति भी कभी ऐसे शब्द इस्तेमाल किए हों कि भाई ये चोर हैं, बदमाश हैं, लुटेरे हैं, फलाना है, इस तरह की बातें वो कहते नहीं है।
हाँ।
तो नेता तो वो सुलझे हुए हैं, गहरे हैं। कहते हैं ना कि जो नदी जितनी गहरी हो उतनी शांत बहती है।
नहीं देखिए, वो इसलिए नहीं बोलते क्योंकि उनको पता है कि ये सभी चैनल बंद नहीं होने चाहिए।
हम्म,
राजनीति में सभी चैनल को बंद कर देंगे तो आप राजनीति में एकांतवास में चले जाएंगे और आपकी राजनीति समाप्ति की ओर जाने लगेगी।
हम्म,
लालू परिवार आज जो स्ट्रगल कर रहा है उसका एक कारण यह है कि उन्होंने अपना चैनल BJP के साथ इस हद तक अब समाप्त कर लिया कि वहां पे इतनी खाई है कि वो पार्टी नहीं जा सकती। वरना मैं बार बार यही कहता कि भाई अगर नीतीश कुमार इस वक्त पिछले 10-12 सालों से बिहार के लिए राजनीतिक संकट के केंद्र में बने हुए हैं, तो BJP और आरजेडी को मिलकर एक बार ये संकट समाप्त करना चाहिए, क्योंकि नीतीश कुमार फिर शुरू होते हैं, फिर वही बातें। और लोगों का परसेप्शन देखिए बिहार में कैसे बदलता है। जब पिछली बार आरजेडी में बदल रहे थे तो भाजपा वालों ने कहना शुरू कर दिया कि अब इनका राजनीतिक कैरियर समाप्त है, अब, अब कोई नहीं लेगा, पलट गए, अब, अब, अब इनका कोई आ, ये नहीं रहा, आइडियोलॉजी का बेस नहीं रहा, राजनीतिक बेस नहीं रहा, क्योंकि इन पे कोई विश्वास नहीं करता। कमाल की बात है, कल से पलटने की जब बात हो रही है तो आरजेडी वाले कह रहे हैं कि अब नीतीश का कोई बेस नहीं है, लेकिन ये बातें 2010 से लगातार कही जा रही है। और 2010 से क्यों, जिस समता पार्टी को जॉर्ज फर्नांडिस ने उठाया, उनके साथ देखिए क्या हुआ, किस प्रकार से शरद यादव के साथ हुआ, किस प्रकार से आरसीपी सिंह के साथ हुआ, और देखते रहिए किस प्रकार से बाकी लोगों के साथ होता है। राजनीति इसी को कहते हैं, और नीतीश कुमार की राजनीति ऐसे ही चलती रहे। जी।
अच्छा, आखिरी सवाल यही है कि जैसे आपने अभी कहा कि आरजेडी वाले इनके विधायक तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तेजस्वी यादव को सीएम बनाने की कोशिशें की जा रही हैं, ये सब चीजें तो चलती रहेंगी, लेकिन अगर नीतीश कुमार फिर से आते हैं NDA में, चलिए लोकसभा चुनाव भी हो गए, मैं बिहार की राजनीति के संदर्भ में ही पूछना चाहता हूं आपसे, तो क्या JDU फिर से बढ़ेगी, आरजेडी नीचे जाएगी, या फिर आरजेडी और BJP के बीच में ही जो मुकाबला है वही बना रहेगा?
हम्म
स्थिति क्या होगी विधानसभा चुनाव में अगर मैं बात करूं? वैसे तो शर्त यह भी बताई जाती है कि लोकसभा चुनाव विधानसभा चुनाव साथ कराए जाएं, नीतीश ये भी चाहते हैं, लेकिन मैं विधान मैं केवल विधानसभा चुनाव के परिप्रेक्ष्य में आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि क्या आरजेडी को फायदा होगा इसमें?
हाँ, वो BJP सर देखिए, बिहार घोर जाति, हाँ मैं बता दे रहा हूँ, राजनीति का जब लोग विश्लेषण करते हैं तो भूल जाते हैं बिहार घोर जातिवादी स्टेट है।
सॉरी, JDU को, JDU को, JDU को।
2020 में जदयू के तीसरे नंबर पे आने के कारण जो है वो आरजेडी या BJP नहीं थी, वो चिराग पासवान थे। 130 सीटों पे जहां जहां जदयू खड़ी थी अपने कैंडिडेट खड़े किए, और ऐसी सत्तावन सीटें जदयू हारी जहां पे LJP को उतना ही वोट मिला लगभग जितने वोट से हारी, और ये सारा वोट जो है ट्रांसफर हुआ था, वो अलग खेल है। और LJP का मैं मानता हूं कि अगर वर्तमान अलायंस रहता है जहां पे LJP का वोटर, BJP का वोटर और नीतीश का वोटर एक रहता है, प्लस मांझी और उपेंद्र कुशवाहा, तो मुझे लगता है कि आरजेडी के लिए अगले विधानसभा चुनाव में राजनीतिक संकट उत्पन्न हो जाएगा, मैं लिख के देता हूं। क्योंकि वो खेल फिर वही है, डेमोग्राफी का, वोट शेयर का, वो टूटता नहीं है ना। तो इतने दिनों से सम्राट चौधरी कर रहे थे ना राजनीति, डेढ़ साल से, केंद्रीय नेतृत्व को क्यों भरोसा नहीं हो पा रहा है सम्राट चौधरी पे? डेढ़ साल में लवकुश समीकरण को तोड़ने के लिए ट्विटर पे बयानबाजी के अलावा ये एक रैली ना कर पाए। लेकिन चिराग पासवान ने जो रैली की हाजीपुर में, वो ऐतिहासिक रैली होगी, आज तक उतनी भीड़ कोई नहीं जुटा पाया।
भाजपा सबसे बड़ी पार्टी और भाजपा बिहार के नेता अपने लोगों के ऊपर मृत्यु हो गई लाठीचार्ज में, फिर भी कुछ बोल नहीं पाए, प्रोटेस्ट तक नहीं कर पाए। तो केंद्रीय नेतृत्व को आप भरोसे में लेंगे तो कैसे लेंगे? आपने किया ही क्या बढ़ाने के लिए बिहार BJP को पिछले डेढ़ साल में? थे अपोजिशन में, खुल के अपने अध्यक्ष पद के पावर का प्रयोग करने का भी आपको मौका दिया गया था, लेकिन आप घटते रहे और बिना किसी सपोर्ट के चिराग पासवान शून्य से शिखर की तरफ बढ़ते रहे। तो केंद्रीय नेतृत्व का भरोसा नहीं है बिहार के नेताओं पे, इसी वजह से यह निर्णय लिया जा रहा है।
तो देखते हैं क्या समीकरण बनती हैं, और मुझे लगता है कि इसमें दोनों के पास ही विन विन पोजीशन है। अल्टीमेटली BJP चाहती है कि आरजेडी खत्म हो बिहार में से, और नीतीश भी यही चाहते हैं कि आरजेडी खत्म हो और वही एक मेन रीजनल पार्टी बनी रहे।
जी
और कांग्रेस का तो खैर कोई
नहीं, एक और चीज, Modi जी के मन में एक और चीज है कि BJP अगर 400 ना पहुंचे तो कम से कम देश भर में जो NDA का फॉर्मेशन हो वो 400 पहुंचे।
हम्म।
आप देखिए अचानक से अकाली दल से भी तो बातचीत शुरू हो गई ना। अब नीतीश कन्वेनर बनेंगे तो अकाली से भी बात करेंगे ना, वो सारा बातचीत शुरू हो रहा है।
हाँ,
तो नीति जो इस वक्त मन में है BJP के कि चलो हम अगर 310 भी पहुंचे, 305 भी, लेकिन NDA का नंबर बढ़वा देते हैं इस बार, और वो हम इस एक इतिहास को रच देंगे कि भाई देखो हम राजीव गांधी के वाले सिंपैथी वाले के समकक्ष पहुंच के, वो भी विकास के नाम पे काम करके थर्ड टाइम, तो कमाल है अपने आप।
हम्म। चलिए, आपने बहत्तर घंटे की डेडलाइन फिक्स कर दी है।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।